नमस्कार, 14 पॉइंट में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको 11 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो की BPSC, बिहार पुलिस, दारों का समेत, SSA जैसे अने प्रतियोगी परिक्षाओं में काम आएंगे ये सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करेंट अफेर्स और भूगोल से रहेंगे तो आएए देखते हैं आप कितने सवालों का सही जवाब दे पाते है सवाल नमबर एक, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ क्या होता है? A. देवदूतों की भूमी B. आरे प्रदेश C. बॉद्मठ D. हरियाली प्रदेश और इसका सही जवाब है C. बॉद्मठ सवाल नमबर दो, बिहार में किस जगा पर भार्थिय रास्ट्रिय कॉंग्रेस का साल 1922 का अधिवेशन हुआ था? A. हरिपुरा B. पटना C. गया D. रामगड और इसका सही जवाब है C. गया सवाल नमबर तीन जार्खन बनने के तुरंद बाद विहार में कितने जिले रह गए थे? A. सैटीस B. अर्टिस C. च्छतीस D. पैटीस और इसका सही जवाब है ओप्शन A. सैटीस सवाल नमबर चार अंग्रेजों ने भारत में अपना पहला कार खाना कहा इस्थापित किया था? A. वांबे B. सूरत C. मदरास D. बंगाल इसका सही जवाब B. सूरत है सवाल नमबर पाच आचार विनोबा भावे ने वर्स 1940 में व्यक्तिकत सत्याग्रह कहां से शुरू किया था? A. गुजरात में नाडियार से B. महारास्ट में पवनार से C. टमिल नारू में अडेयार से D. आंदरप्रदेश में गुंटूर से और इसका सही जवाब है B. महारास्ट में पवनार से सवाल नमबर छे सती प्रथा पर रोख किसके द्वारा लगाया गया? A. वारेन हैस्टिंग्स B. लॉर्ड वेलेजुली C. विलियम बेंटिक D. लॉर्ड डलहॉजी इसका सही जवाब C. विलियम बेंटिक है सवाल नमबर साथ इलेक्ट्रिक हीटर में इन में से कौन सी चीज प्रियोग में लाई जाती है? A. टंग्स्टन B. नाइक्रोम C. पीतल D. स्टील इसका सही जवाब B. नाइक्रोम है सवाल नमबर आठ कबक यानिकी फंगस के अधियन को क्या कहते है A. फाइकोलोजी B. माइकोलोजी C. फ्रिनोलोजी D. एंथोलोजी इसका सही जवाब option B. माइकोलोजी है सवाल नमबर नौ हाल ही में जारी किये गए वैश्विक श्यांती सूचकांक 2021 में कौन सा देश पहले इस्थान पर रहा A. नियूजीलेंड B. अफगानिस्तान C. आइसलेंड D. पोलेंड और इसका सही जवाब option C. आइसलेंड है या आपको बता दू कि इसमें भारत का इस्थान कुल 163 देशों में 135 वा है सवाल नमबर 10 कौन सी दो नई टीमें IPL 2022 में शामिल होगी A. पट्डा B. लखनव C. अहमदाबाद D. बी और सी दोनो और इसका सही जवाब B. और सी दोनो यानि की लखनव और अहमदाबाद दोनो है सवाल नमबर 11 चावल की खेती के लिए सबसे उपियोक्त मिट्टी कौन सी होती है A. लटराइट मिट्टी B. लाल मिट्टी C. जलोड मिट्टी D. काली मिट्टी और इसका सही जवाब उप्सन नमबर C. जलोड मिट्टी यानि की दोमत मिट्टी है पिछले सेट में हमारे जिन तर्शोकों ने सबसे ज़्यादा सही जवाब दिये इनके नाम है हमारे इस सेट में आप कितने सवालों की जवाब दे सके हैं आप हमें कमेंट में लिख कर जरूर बताएं सबसे ज़्यादा सही जवाब देने बालो का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिस करेंगे तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद